हमारा ख्याल कहाँ रहता है? हमारा ख्याल हरदम आउटकम के ऊपर रहता है, रिजल्ट के ऊपर रहता है, नतीजे के ऊपर रहता है। तो हम नतीजे के ऊपर ख्याल रखेंगे नहीं, हमारा पूरा ख्याल इंटेंशन पे रहेगा, डिजायर पे रहेगा, एक्शंस पे रहेगा, कृति के ऊपर रहेगा। हम हमारी इंटेंशन है, डिजायर है, वो हम छोड़ेंगे नहीं, मगर एट the same time हम जो उसके परिणाम है या उसके नतीजे है उससे आसक्ति नहीं रखेंगे, उसको अटैचमेंट नहीं रखेंगे, उसको उससे डिटैच हो जाएंगे। हम क्या करेंगे कि हम यह क्षण जो परिणाम है, नतीजे है, उसके साथ में कुछ भी आसक्ति रखेंगे नहीं। हमारा वन पॉइंटेड इंटेंशन जो है कि पूरा पूरा 101% कंप्लीट फोकस्ड हम रहेंगे हमारे इंटेंशन के ऊपर, डिजायर्स के ऊपर, एक्शंस के ऊपर, मगर एट the same time हम नतीजा क्या है उसके ऊपर ख्याल देंगे नहीं, उसका मतलब उससे प्रभावित नहीं होंगे नतीजे से, और उससे आसक्ति रखेंगे नहीं कि वो होना ही चाहिए, मिलना ही चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। जहां जहां आसक्ति है, अटैचमेंट है, वहां वहां क्या है, वहां वहां है फियर, डर और इनसिक्योरिटी। इनसिक्योरिटी का मतलब ये होता है कि भाई मैं सुरक्षित नहीं हूं, असुरक्षितता की भावना, असुरक्षितता उसकी भावना है। जब आप अटैच ही नहीं हो तो डर नहीं रहेगा, असुरक्षितता नहीं रहेगी। आप काम कर रहे हो, परिणाम का कोई प्रभाव ही नहीं है, क्या रिजल्ट आने वाला है पता ही नहीं है, जो होगा वो होगा। क्योंकि जब हम परिणामों के साथ में अटैच है, नतीजे के साथ में अटैच है, तो बहुत एंग्जाइटी आती है, बहुत टेंशन आता है, और वो टेंशन से हमारा काम होता नहीं है। हमारा काम वो एंग्जाइटी से, वो डर से, वो टेंशन से प्रभावित होता है, हम फ्रीली काम नहीं कर सकते हैं। लोग बार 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 सुरक्षितता ढूंढते रहते हैं। उनको लगता है कि मेरे पास में इतना इतना पैसा आ जाएगा तो मैं सुरक्षित हो जाऊंगा, फिर उसके लिए वो दौड़ते हैं, फिर वो दौड़ने के बाद में उनके पास में उतना पैसा आता है, क्या फिर उनको लगता है कि मैं सुरक्षित हूँ? बिल्कुल नहीं। फिर उनको लगता है कि नहीं नहीं, ये तो पैसा खर्चा हो रहा है, ये खर्चे में चला जा रहा है, अब मुझे इतना इतना पैसा चाहिए ताकि मैं सुरक्षित हो जाऊंगा। ठीक है, फिर वो होता है सुरक्षित का कारण कि सुरक्षित हो जाएंगे? नहीं, वो भी नहीं होता है। मेरे पास में इतना पैसा आ गया तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा, फिर मैं रिटायर हो जाऊंगा, फिर मुझे जो करना है मर्जी वो करूंगा, फिर आराम की ज़िंदगी जीऊँगा, जैसा मर्जी चाहे वैसी ज़िंदगी जीऊँगा, मुझे इतना पैसा चाहिए। और फिर आपको उतना मिलता है और तभी भी आप खुश नहीं हो, तो आपको वो एक्स अमाउंट ऑफ मनी जो है, इतना इतना पैसा, जो रिजल्ट आपको चाहिए, जो नतीजा है, वहाँ आपको अटैचमेंट रख के कुछ होने वाला नहीं है, वहाँ से कुछ समाधान, आनंद, सुख मिलने वाला नहीं है, क्योंकि वो अनएंडिंग है। वो अनएंडिंग है। पैसे के पीछे भागना, वहाँ से सुरक्षितता आएंगी, उसको अटैच रहना, वो ज़्यादा होना, ज़्यादा होना, ऐसा करना, मतलब आप वो गेम खेल रहे हैं कि जो गेम आप जीतने वाले है नहीं।
क्या होता है कि जब आप सुरक्षितता की तलाश में रहते हैं कि मुझे सुरक्षित बनना है, तो आप जिसके लिए भी सोचते हैं कि ये हो गया ना तो मैं सुरक्षित हो जाऊंगा, ये मिल गया ना मैं सुरक्षित हो जाऊंगा, अच्छा मेरा घर हो जाएगा, मेरे पास में इतना पैसा आएगा, मेरे बच्चे बड़े हो जाएंगे तो मैं सुरक्षित रहूंगा, तो ये सब भ्रम है। ऐसा कभी होने वाला है नहीं, क्योंकि आप अलग मुकाम पे पहुंचते हो फिर वहाँ अलग तरह की असुरक्षितता रहती है। तो आप वन डे समडे कभी कभी मैं सुरक्षित हो जाऊंगा ऐसा सोचते होंगे, तो वैसा आपकी ज़िंदगी में होने वाला है नहीं। जब हम बोलते हैं कि सुरक्षित हो जाऊंगा तो उसके साथ में आपका अटैचमेंट हो जाता है कि वो मिल गया ना तो फिर बस रियली बिल्कुल ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम अटैच किसके साथ में होते हैं? जो नोन के साथ में अटैच है कि नहीं मुझे मालूम है कि ये मुझे चाहिए। और नोन कहाँ से आया हुआ है? नोन आया हुआ है पास से, इसका मतलब पास से अटैच है और वहां से तो कुछ फर्क पड़ने वाला है नहीं। तो फिर जो अनसर्टनटी है, पता नहीं क्या होने वाला है, डरना क्यों है, जो होगा वो होगा, तो आपको क्या है, बहुत फ्रीडम मिलेगा, बहुत एनर्जी मिलेगी और आप जी लगा के खेलेंगे, क्योंकि आपको अटैचमेंट ही नहीं है कि मुझे ये चाहिए, आपको कुछ आसक्ति भी नहीं कि मुझे वो चाहिए। आप उसके लिए नहीं खेल रहे हो, आप लाइफ में खेल रहे हो, बस खेलने के लिए खेल रहे हो। आपका इंटेंशन है, आपका डिजायर कि खेलना है इसलिए खेल रहे हैं, नहीं होगा उस दिन नहीं खेलेंगे, मगर आपको आसक्ति एक कौड़ी की भी नहीं है, एक पैसे की भी नहीं है। तो फिर जो ये स्टेट है अलर्टनेस की, प्रेजेंट मोमेंट में रहने की, प्रिपेयर होने की कि भाई मैं प्रेजेंट मोमेंट में प्रिपेयर रहूंगा, और अनसर्टनटी है, अनसर्टनटी मतलब अनिश्चितता, मुझे मालूम ही नहीं कि क्या है आगे होने वाला, तो वहां फ्रीली खेलेंगे, मन चाहे खेलेंगे, एंजॉय करेंगे, बहुत मजा करेंगे, क्योंकि वही असली लाइफ है। असली लाइफ तो वही है। जब आप बोलते हैं नहीं मैं इसके लिए कर रहा हूँ उसके लिए कर रहा हूँ, तो फिर आपकी आसक्ति है। जब आप प्रेजेंट हो तो प्रेजेंट रहेंगे, तो अनासक्ति से खेलेंगे, अनासक्ति में खेलेंगे। और इसमें क्या होगा, इसमें जो भी प्रॉब्लम्स आपके लाइफ में आ रहे हैं, आप वो प्रॉब्लम को प्रॉब्लम ना समझते हुए आप उसको चैलेंज समझेंगे, आप उसको मौका देखेंगे कि मौका है और ये मौके के साथ में मैं चौका लगा सकता हूँ, वहां से होगा काम। तो फिर ये लॉ ऑफ डिटैचमेंट जो है उसमें मैं प्रैक्टिकल 3 स्टेप के लिए बोलूँगा। पहली स्टेप है कि मैं कमिटमेंट दे रहा हूँ कि मैं डिटैचमेंट के साथ में जीऊँगा, मतलब अनासक्ति से जीऊँगा। मेरा ख्याल ना रिजल्ट के ऊपर रहेगा, मैं एकदम फ्रीली जीऊँगा, अनासक्ति है, जो आउटकम आएगा वो आएगा, मुझे उसकी कोई चिंता ही नहीं है। मैं उसके लिए बहुत कड़क नहीं हूँ, मैं उसके लिए मेरी आइडिया जो है लोगों के ऊपर इम्पोज नहीं करूँगा। वो जैसा है वैसा ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जैसे लाइफ आ रही है वैसा लाइफ आ रही है, जो सामने आ रहा है उसके साथ में मैं जीऊँगा। मैं कोई सॉल्यूशन के पीछे दौड़ के वो सॉल्यूशन हल करो, वो सॉल्यूशन हल करो, अब वो सोल्यूशन दो, वो सोल्यूशन दो, वो सोल्यूशन दे दो, वो हल करो, ऐसा नहीं करूँगा, क्योंकि मुझे ये पता है कि प्रॉब्लम ख़त्म होने वाले है नहीं, ये सोल्यूशन दिया तो प्रॉब्लम नए खड़े होंगे। तो मैं सिर्फ प्रेजेंट मोमेंट में रह के पूरा फोकस जो है वो काम के ऊपर रखूँगा और अनासक्ति रखूँगा कि उसके नतीजे क्या होंगे। ये पहला। फिर दूसरा, जो अनिश्चितता है, मैं समझूंगा कि वो एक्चुअली मुझे बहुत यश देंगी, बहुत सफलता देंगी। अनिश्चितता, मैं कुछ भी निश्चित के लिए खेलूंगा नहीं। अनिश्चितता, मुझे पता नहीं क्या होने वाला है, तो I don't know, मैं जो कर रहा हूँ वो कर रहा हूँ, उसके नतीजे क्या होंगे मुझे मालूम नहीं है। मैं पूरे शिद्दत से, पूरे ताकत से, पूरे अटेंशन कॉन्सेंट्रेशन से, पूरे इंटेंशन डिजायर से जो भी करना हो करूँगा, नतीजा मुझे मालूम नहीं है, यहाँ से मैं ऑपरेट करूँगा। ये दूसरा नियम। तीसरा, मैं सभी संभावनाओं के लिए खुला रहूंगा, मतलब सभी संभव है, कुछ भी संभव है। और जब सभी संभव है मेरे लिए, मैं कुछ अटैच ही नहीं हूं, कोई मेरा चॉइस ही नहीं है, अनगिनत चॉइस है, कुछ भी हो सकता है, तो फिर मैं असली ज़िंदगी जी पाऊंगा, क्योंकि मेरे जीवन में फिर चमत्कार होने की संभावना है। मुझे जीवन में बहुत आनंद, खुशियाँ, मज़ा, हंसी, चमत्कार, ये सब संभव हो जाएंगे। आपको अच्छा लगा जो लोगों को वीडियो को शेयर करो। Thank you very much.